Good morning student, Nandini, Hindi पाठ्य पुस्तक कक्षा चार। और बेटा इसमें हम पढ़ रहे थे पार्ट तीन। पार्ट तीन में मैंने आपको ये होमवर्क में दिया था। तो बेटा ये आपको खुद करना है, स्वयं करना है, क्योंकि आप इनके ऊपर वाक्य बना के लिख सकते हो और कहानी भी लिख सकते हो, ठीक है। तो बेटा आज हम पढ़ेंगे पार्ट चार, सीखो। आप छोटे बच्चे हो, आप प्रतिदिन कुछ न कुछ नई नई चीज़ों को सीखते हो और आप जानना चाहते हो कि ये चीज़ कैसे बनती है, कैसे होती है। तो वही चीज़ आपको पार्ट चार में दी हुई है, सीखो। तो सबसे पहले हम इसे पढ़ेंगे बेटा। फूलों से नित हंसना सीखो, भौरों से नित गाना, फल की लदी डालियों से से नित सीखो शीश झुकाना। नित यानी हमेशा, सदैव। सीख हवा के झोंकों से लो कोमल कोमल बहना, दूध और पानी से सीखो मेल जोल से रहना। सूरज की किरणों से सीखो जगना और जगाना, लता और पेड़ों से सीखो सबको गले लगाना। दीपक से सीखो तुम अंधकार को हरना, पृथ्वी से सीखो सबकी सच्ची सेवा करना। तो आपने बेटा पढ़ा, तो ये कविता के द्वारा हमें क्या सीख मिल रही है? प्रकृति की सीख, कि प्रकृति से हम क्या-क्या चीज़ सीख सकते हैं, कि हम प्रकृति से क्या-क्या चीज़ सीख सकते हैं। तो सबसे बेटा पहले हमने इसे पढ़ा, कठिन शब्दों को रेखांकित करो। जो कठिन शब्द हैं वो आपको अपनी फेयर नोटबुक पर लिखने हैं। नित्य, भौरों, शीश, झुकाना, झोंकों, मेलजोल, पेड़, लता, दीपक, सीखो, अंधकार, पृथ्वी। ये सारे बेटा आपके कठिन शब्द हैं जो कि आपको अपनी फेयर नोटबुक पर लिखने हैं। अब देखो बेटा, अब मैं आपको ये कविता समझाती हूँ। फूलों से नित हंसना सीखो, कि जिस प्रकार से एक बगीचे में फूल खिलता है और आप देखते हो वो कितना सुंदर लगता है जब वो खिलता है, तो उसी तरह से कहा गया है कि हम मनुष्यों को उस फूल की कली के समान निस्वार्थ भावना से हंसना चाहिए। भौरों से नित गाना, और जब वो जो भौरे हैं, एक काला प्रकार का कीड़ा होता है जो फूलों के ऊपर आकर के गुनगुनाता रहता है और वह गा गुनगुनाता यानी वो नित्य गाता रहता है, तो उसी प्रकार से नित्य गाते रहना चाहिए। फल की लदी डालियों से, नित सीखो शीश झुकाना। जब एक पेड़ के ऊपर बहुत सारे फल लग जाते हैं तो वज़न की वजह से जो टहनियाँ होती हैं वो थोड़ी झुक जाती हैं और पेड़ पेड़ जो होता है वह अपने फल स्वयं नहीं खाता, जबकि दूसरों के लिए वो अपनी डालियों तक को नीचे झुका देता है। इसीलिए कहा गया है फल की लदी डालियों से नित सीखो शीश झुकाना। तो हमें भी अपने जीवन में इसी प्रकार से सदैव शीश झुकाने चाहिए, बिल्कुल निस्वार्थ भाव से। ये नहीं है कि हमें दूसरा कुछ देगा तभी हम अपने शीश झुकाएं। तब आपको समझ में आया बेटा, फूलों से हमें क्या सीखना है? नित हंसना, और भौरों से नित गाना। नित माने हमेशा, सदैव, और फल की लदी डालियों से नित सीखो शीश झुकाना। सीख हवा के झोंकों से लो कोमल कोमल बहना। किससे लेना है अब? सीख हवा। जब ठंडी ठंडी हवा चलती है तो उससे हमें क्या लेनी है? कोमल कोमल बहना। कि जिस तरह से जब हवा एकदम कोमल ठंडी ठंडी होकर के बहती है, उसी तरह से हमें अपने हृदय के मन को भी एकदम कोमल और शांत रखना चाहिए। दूध और पानी से सीखो मेल जोल से रहना। कि जिस प्रकार से हम दूध में पानी को डाल देते हैं तो वह उसमें जाकर के मिल जाता है और हम उसमें छांट नहीं सकते, देख नहीं सकते कि हमने इसमें पानी मिलाया है। उसी प्रकार से हमें प्रकृति से और मनुष्यों से बिल्कुल मेल जोल के साथ में रहना चाहिए। सूरज की किरणों से सीखो जगना और जगाना। कि जिस प्रकार से सूरज हमें नित्य समय से उठाता है और समय से ही संध्या होती है जब हम सोते हैं, तो जो सूरज की किरणें हैं वो हमें क्या सिखाती हैं? सदैव समय का पाबंद रहना सिखाती हैं। लता और पेड़ों से, लता क्या होती हैं? बेलें। जब आप बेल लगाते हो, जो ज़मीन पर लेटने वाली जो चढ़ जाती हैं दीवारों पर, उनको बेल कहते हैं। और पेड़ों से सीखो सबको गले लगाना, कि पेड़ और पौधे जो लताएँ होती हैं वो <clears throat> सबको अपने गले लगा लेती हैं, वो कोई दूसरों में अपना और दूसरों में पराया नहीं करती हैं। दीपक से सीखो तुम अंधकार को हरना। जब दीपक हम जलाते हैं तो क्या होता है? दीपक स्वयं अंधकार में हो जाता है और वह दूसरों को रोशनी देता है। आपने देखा होगा बेटा कि जब हम दीपक जलाते हैं तो दीपक के चारों ओर अंधकार हो जाता है, और लेकिन जब वो ऊपर रोशनी देता है तो वो एक पूरे घर को, कमरे को पूरे में रोशनी ही रोशनी कर देता है, जबकि वह स्वयं अंधकार में रहता है। अंधकार को हरना इसीलिए कहा गया है कि मनुष्यों को अपने जीवन में दीपक के समान होना चाहिए कि अपने से द्वारा अंध रोशनी ही फैलानी चाहिए, अंधकार को मिटाना चाहिए। पृथ्वी से सीखो सबकी सच्ची सेवा करना। पृथ्वी से क्या सीखना है? पृथ्वी यानी धरती, धरती से हमें दूसरों की सेवा करना सीखना है और उनकी सच्ची सेवा करना सीखना है। कैसे सीखोगे कि पृथ्वी जो है वो हमसे कुछ नहीं लेती, बल्कि हमें सारी चीज़ों को देती है और निस्वार्थ से वो हमें एक प्रेम के धागे में बांधकर रखती है। वो तो हम मनुष्य ही हैं कि जो कि सच्ची सेवा से अपना कार्य नहीं करते हैं, लेकिन पृथ्वी ने तो हमें सदैव यही सीख दी है कि हमें सच्ची पूर्ण भावना से सेवा करनी चाहिए। तो बेटा आपके लिए आज का होमवर्क है कठिन शब्द। कठिन शब्द कॉपी में करने हैं, कठिन शब्द लिखें। और नंबर टू में है इस कविता को इसकी पंक्तियाँ लिखनी है और इन चारों में से कोई एक चित्र बनाना है। कविता लिखनी है जितनी आपकी एक पेज पर आ जाए और इन चारों में से कोई एक चित्र बनाना है, यानी कविता को रचनात्मक रूप में लिखें।